नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Surjeet Shyamal, आप देख रहे हैं WorkerVoice.in। दोस्तों, आप में से जिन लोगों का भी पीएफ का खाता है और पीएफ से संबंधित, चाहे वो पेंशन को लेकर के हो या EDLI, इसके बारे में आपका कोई भी सवाल हो तो आप ज़रूर जानना चाहते होंगे कि इसके बारे में पूछे तो पूछे कहाँ। और आप ही के इसी कठिनाई को देख करके EPFO विभाग ने एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। आज न केवल उस हेल्पलाइन नंबर की जानकारी दूंगा, बल्कि आपको ये भी बताऊंगा कि EPFO विभाग के द्वारा उस हेल्पलाइन नंबर पे कितनी भाषाओं में और कितने से कितने बजे तक क्या सेवा उपलब्ध है, कौन-कौन से सवाल आप पूछ सकते हैं, किसके बारे में सवाल पूछ सकते हैं, इन सारी जानकारी के लिए हमारे इस पूरे वीडियो पे बने रहें। दोस्तों, आपको बता दें कि आप किसी भी ऐसे संस्थान में जहां पे 20 या 20 से अधिक कर्मचारी हैं, चाहे वो होटल हो, रेस्टोरेंट हो, दुकान क्यों ना हो, या फिर कोई सरकारी ऑफिस क्यों ना हो, ऐसी स्थिति में आपका एम्प्लॉयर यानी कि मालिक का जिम्मेवारी बनता है कि आपका पीएफ का खाता खुलवाए। आपका एम्प्लॉयर या मालिक आपका पीएफ खाता खोलने के बाद आपके बेसिक और डीए का 12% आपके सैलरी से काट करके पीएफ खाते के अंदर जमा करेगा और ठीक उतना ही पैसा वो भी अपनी तरफ से आपके पीएफ खाते में जमा करेगा। यानी कि आपका अगर मान लीजिए एक हज़ार रुपया कटता है तो आपके पीएफ खाते में कितना पैसा जमा होगा, दो हज़ार रुपया। तो एक तरह से डबल हो जाएगा। और इसके बारे में हाल ही में हमने जानकारी दी है, अगर आपने हमारे उस वीडियो को नहीं देखा है तो यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। साथ ही मैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा। ये जान लीजिए आपके पीएफ अकाउंट के लिए इतना ही पैसा कटता है, इसके अलावा कोई भी पैसा नहीं कटता है। और इसी में आपको पेंशन की भी सुविधा दी जाती है, जिसमें कि अंठावन साल के बाद आपको ये मिलता है। लेकिन किसको मिलता है? जिन कर्मचारियों का कम से कम पीएफ खाते के अंदर एक कंपनी के अंदर अगर आपने काम किया हो या फिर एक से अधिक कंपनी के अंदर काम किया हो, कम से कम 10 साल का योगदान होना चाहिए। यानी कि पीएफ का पैसा 10 साल जमा होना चाहिए, तभी आप अंठावन साल के हो जाते हैं तो पीएफ पेंशन ले सकते हैं। यही नहीं बल्कि आपका ईपीएफ खाता जो है न केवल लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट प्लान है, बल्कि इसमें इंश्योरेंस की भी सुविधा मिलती है। अगर किसी कर्मचारी की आकस्मिक मृत्यु हो जाती है, ऐसी स्थिति में उसके नॉमिनी को EDLI स्कीम के तहत सात लाख रुपया तक दिया जाता है आर्थिक सहायता के रूप में। तो इसी पीएफ पेंशन और EDLI स्कीम से संबंधित बहुत सारे सवाल जो है आपके मन में ज़रूर होंगे और आप चाहते होंगे कि ऐसा कोई नंबर हमें मिले जहां की हम कॉल करके इसके बारे में पता कर सके, जैसे कैसे हम इसका लाभ उठाएंगे। तो आपको तो इसके लिए जैसा कि हमने पहले बताया, EDLI स्कीम के लिए कोई रजिस्ट्रेशन नहीं करना पड़ता है, बल्कि आपका पीएफ खाता खुलता है तो आप उसके लिए एलिजिबल हो जाते हैं। यानी कि अगर किसी की मृत्यु हो जाती है तो ऐसी स्थिति में क्लेम करके पा सकते हैं। तो कहाँ क्लेम करेंगे, कैसे करेंगे, तो आपके इन्हीं असुविधाओं को देखकर EPFO विभाग ने एक टोल फ्री नंबर जारी किया है और आज उसी हेल्पलाइन नंबर की मैं जानकारी देने जा रहा हूं। आपको बता दूं कि EPFO विभाग ने अपने ऑफिशियल एक्स अकाउंट पे शेयर करते हुए एक नंबर जारी किया गया है। उस नंबर के बारे में बताया गया है कि उस नंबर पे आप सुबह सात बजे से नौ बजे तक कॉल कर सकते हैं, जिस पे कि बारह भाषाओं में सहायता उपलब्ध होगी। और इसके लिए जो नंबर दिया गया है वो है one four four seven zero. एक बार आपके स्क्रीन पे भी ये नंबर आपको दिखेगा और इस पे कॉल करके आप जिस one four four seven zero number पे कॉल करके पीएफ पेंशन और EDLI scheme से संबंधित जो भी जानकारी है वो आप ले सकते हैं। आपको बता दें कि हिंदी, गुजराती, मराठी, कन्नड़, तमिल, तेलुगु, बंगाली, असमिया, पंजाबी और अंग्रेजी भाषा में सहायता उपलब्ध है। और ये जो जैसा कि हमने बताया सुबह सात बजे से नौ बजे तक ये सेवाएं उपलब्ध है, जिस पे कि कॉल करके आप जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बताएंगे। अगर आपने फ़ोन नंबर नोट नहीं किया है तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा blog W W WorkerVoice.in मिल जाएगा, जिसमें कि ये जानकारी उपलब्ध है, वहाँ से जाकर के भी चेक कर सकते हैं। इसके साथ ही आप सभी लोगों से अनुरोध करूंगा कि इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, ताकि बाकी जो भी लोग हैं जिनके पास पीएफ खाता है या पीएफ खाता नहीं है, वो भी अपने एम्प्लॉयर को अगर बीस या बीस से अधिक कर्मचारी हैं तो कह करके अपना पीएफ खाता खुलवा लें। और तो और जो सहायता लेने के लिए जो नंबर दिया है उस पर कॉल करके आप पूछ सकते हैं और अपने आसपास के लोगों तक भी इस बात को पहुंचाएं। अगर आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक करेंगे, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करेंगे ताकि अधिक से अधिक साथियों तक जानकारी पहुंच पाए। इसके साथ ही विदा लेता हूं, जल्दी एक नई जानकारी के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।